धन्तेरस के मौके पर सोने चांदी की खरीदारी शोग मानी जाती है और यही वज़ा है कि बाजार में काफी रौनक नजर आ रही है धन्तेरस के शगुन के लिए कोवेरियंत्र की खरीदारी जम कर हो रही है इसके साथ ही गेहनों को लेकर भी लोगों में काफी क्रेज है लाइटवेट ज्वैलरी विद हैवी लोग, इसके डिमांड ज्यादा है ट्रेडिशनल जाल वर्क और फिलगीरी वर्क के कान और गले के आभूशन भी महिलाओं को खुब पसंद आ रहे हैं ग्रहकों की पसंद को देखते हुए दुकानदारों ने गोल्ड स्टर्ड, हैंगिंग डैंगलर्स, जुमका पैटर्न, हैंगिंग एरेंस ज्यासे गहनों की काफी वराइटी डिस्प्ले की हुई है अब गोल्ड एरिंग एंटिक लूप में भी उपलब्थ है, हलनकि इसके मेकिंग चार्जर्ज आम जोल्डी से थोड़े ज्यादा है धन तेरस के मौके पर हो रही खरीदारी की वज़ह से सोनी की कीमतों में तेजी आई है पिछले साल दिवाली के मौके पर सोनी चांदी की सेल प्रती दिन एक करोर से ज्यादा थी अभी तो शुरुआत है, इस बार कारोबार पिछले साल से ज्यादा होने की उम्मीर है धन तेरस के मौके पर चल रही खरीदारी में ज्यादा डिमांड की बात करें तो सोने के सिक्क्य और सोने के चूडियां लोगों को काफी भा रही है वहीं उपहार देने वालों को फ्रेम लक्ष्मी गनेश जी सबसे ज्यादा पसंद आ रहे है यहाँ पर इटालियन डिजाइन्स एंटीक गोल्ड में और पोल की वर्क में बहतरीन विराइटी है आप सभी को धनतेरस की बहुत सारी शुपकामनाय देना चाहती हूँ और कहना चाहती हूँ कि धन तो आनी जानी चीज है लेकिन सबसे बड़ा धानने है अपना स्वास्त तो उसका ध्यान रखें स्वास्त रहें झाल